दोस्तों, क्या आप किसी ऐसे फिल्म निर्देशक का नाम जानते हैं जिसने ये जिद की हो कि हिंदी सिनेमा में वो कदम रखेगा तो तभी रखेगा जब फिल्म के हीरो amitabh bachchan हो, और यही नहीं, अपनी ये जिद उसने पूरी भी की हो। इस निर्देशक का नाम है के भाग्यराज।
ये देखो, वहां से तुम्हें ये छह दिख रहा होगा, लेकिन यहां से मुझे ये नौ दिखता है।
के भाग्यराज का साउथ में बड़ा जलवा रहा है। वो निर्देशक भी कमाल के हैं और अभिनेता उससे बड़े धमाल के हैं। अनिल कपूर की हिट फिल्म मिस्टर इंडिया के तमिल रीमेक में बतौर हीरो भाग्यराज ने ही काम किया। उनकी लिखी फिल्मों पर भी कई एक दर्जन हिंदी फिल्में बन चुकी है। अनिल कपूर की पहली सोलो हिट फिल्म वो सात दिन से लेकर Rajesh Khanna starrer Master Ji, Amitabh Bachchan starrer Aakhri Raasta, Anil Kapoor starrer Beta, Govinda starrer Raja Babu, Andaaz, Gopi Kishan, mister Bechara, Gharwali Baharwali, इन सब की ओरिजिनल फिल्मों की कहानी के भाग्यराज की लिखी हुई है। भाग्यराज को फिल्म मास्टर जी निर्देशित करने का जब मौका मिला तो उन्होंने इसमें हीरो के तौर पर amitabh bachchan को लेने की कोशिश की। amitabh bachchan ने ये कहानी सुनी पर बात बनी नहीं। के भाग्यराज भी जिद के पक्के इंसान ठहरे। उनका कहना था कि वो हिंदी फिल्म में जब भी बनाएंगे तो पहली फिल्म amitabh bachchan के साथ ही बनाएंगे।
डेविड, हम डॉक्टर को तुम्हारे हवाले करने के लिए तैयार हैं, लेकिन हमें कल सुबह तक का वक्त चाहिए।
फिल्म मास्टर जी में काम करने से अमिताभ के इनकार करने पर भाग्यराज भी उस फिल्म से अपना नाम वापस ले लिया। दोनों की जोड़ी मास्टर जी में तो नहीं बन सकी, लेकिन के भाग्यराज को जल्दी ही ये मौका मिला फिल्म आखिरी रास्ता में। ये फिल्म उन्होंने कमल हसन के लिए तमिल में लिखी थी और कैदियन डायरी के नाम से।
तुम्हारी मौजूदगी में मैं उसका खून करूंगा, तुमसे हो सके तो उसे बचा लेना।
आखिरी रास्ता भी सुपरहिट फिल्म रही और इस फिल्म में के भाग्यराज ने amitabh bachchan के साथ श्रीदेवी और जया प्रदा को भी लिया था। फिल्म आखिरी रास्ता की कहानी और पटकथा तो भाग्यराज की थी, लेकिन इस फिल्म के original director P Bharati Raja की वजह फिल्म के निर्माता ए पूर्णचंद्र राव ने के भाग्यराज को ही फिल्म के निर्देशन का मौका दिया। फिल्म से मशहूर निर्देशक टी रामा राव प्रस्तुतकर्ता के रूप में जुड़े थे, जो amitabh bachchan को लेकर इससे पहले अंधा कानून और इनकलाब जैसे फिल्में निर्देशित कर चुके थे। फिल्म में पैसा मशहूर कम्युनिस्ट नेता ए पूर्णचंद्र राव का लग रहा था, जो दक्षिण में तमाम बड़ी फिल्म प्रोड्यूस कर चुके थे। टी रामा राव और पूर्णचंद्र राव के साथ amitabh bachchan ने इससे पहले अंधा कानून में साथ काम किया था और amitabh bachchan जानते थे कि ये दोनों कितने मिलनसार, बातों के पक्के और तिजोरी के धनी लोग हैं। फिल्म आखिरी रास्ता के लिए amitabh bachchan को जब पूर्णचंद्र राव ने चेन्नई बुलाया तो उनके आने के पहले ही ये तय हो गया था कि फिल्म amitabh bachchan ही करेंगे। अमिताभ को कहानी पसंद भी आई, लेकिन मामला निर्देशक के नाम पर आकर अटक गया। पूर्णचंद्र को भाग्यराज पर पूरा भरोसा था, लेकिन amitabh bachchan को उनका नाम इसलिए नहीं जम रहा था क्योंकि के भाग्यराज ने इससे पहले कोई हिंदी फिल्म निर्देशित नहीं की और उन्हें हिंदी बोलती तक नहीं आती थी। बहुत तर्क वितर्क हुए, फिर amitabh bachchan ने भाग्यराज को फिल्म का एक सीन खुद को समझाने को कहा। भाग्यराज ने पूरा सीन अभिनय करके amitabh bachchan के सामने एक्सप्लेन किया, उन्हें समझाया। amitabh bachchan को ये सब अच्छा लगा, वो प्रभावित हुए और एक मोटी रकम के मांग पर वो ये फिल्म साइन करके मुंबई लौट आए। आखिरी रास्ता में amitabh bachchan को उनके मुंह मांगी कीमत दी गई थी।
गोरी का साजन साजन की गोरी, लो जी शुरू हो गई लव स्टोरी।
amitabh bachchan की कमल हसन और रजनीकांत के साथ बनी फिल्म गिरफ्तार के रिलीज होने के बाद अमिताभ एक फिल्म खबरदार नाम की करने वाले थे, जिसमें उनके साथ कमल हसन को साइन किया गया था, लेकिन किसी वजह से ये फिल्म लगातार लेट होती जा रही थी और amitabh bachchan इंदिरा गांधी के हत्या के बाद लगातार अपने मित्र राजीव गांधी के साथ राजनीति में व्यस्त होते जा रहे थे। उधर खबरदार का बनना टला और इधर amitabh bachchan ने जल्दी ही खबरदार के उनके सारे एलोटेड तारीख या डेट्स फिल्म आखिरी रास्ता के लिए दे दिए। फिल्म आखिरी रास्ता की शूटिंग खत्म करने के बाद amitabh bachchan ने लंबे समय तक फिल्मों से अपनी दूरी बनाकर रखे। बीच में अपने मित्रों के लिए वो जलवा और कौन जीता कौन हारा जैसे एक दो फिल्म में गेस्ट अपीयरेंस या कैमियो रोल में नज़र तो आए, लेकिन आखिरी रास्ता के बाद दो साल के लंबे अंतराल के बाद उनकी जो फिल्म रिलीज़ हुई थी वो थी शहंशाह। बोफोर्स मामले में amitabh bachchan के दामन पर लगे दागों को धोने में इस फिल्म ने काफ़ी मदद की थी। फिल्म आखिरी रास्ता की कहानी बदले की कहानी है, जिसमें कानून के एक तरफ बुजुर्ग बाप है और दूसरी तरह उसका जवान बेटा। दोनों किरदार amitabh bachchan ने ही निभाए थे। फिल्म में मेन विलेन या मुख्य खलनायक का रोल सदाशिव अमरापुरकर ने किया, जो नेता चतुर्वेदी के रोल में फिल्म में नजर आते हैं। वैसे ये रोल सदाशिव अमरापुरकर से पहले anupamkher को ऑफर हुआ था और वो इसलिए क्योंकि फिल्म सारांश के बाद अर्जुन में भी लोगों ने anupamkher के काम की खूब तारीफ की थी। अनुपम तब तक सुभाष घाई की फिल्म कर्मा में डॉक्टर डेंग का रोल साइन कर चुके थे और उन्हें लगा कि एक साथ दो फिल्मों में विलेन बनना उनके करियर के लिए ठीक नहीं होगा, तो उन्होंने बहुत ही चतुराई से फिल्म में डेविड का दोस्त का किरदार चुन लिया। amitabh bachchan के साथ anupamkher की ये पहली फिल्म थी और महेश शांडिल्य नाम के इस किरदार में उनकी अमिताभ से खूब जमी भी। अमिताभ से anupamkher उम्र में तेरह साल छोटे हैं, लेकिन इस फिल्म में वो amitabh bachchan के दूसरे रोल के लिए उनके पिता बने। फिल्म में जया प्रदा डेविड की पत्नी के किरदार में और श्रीदेवी बनी उसके बेटे विजय की प्रेमिका। श्रीदेवी और amitabh bachchan की जोड़ी को लोगों ने इससे पहले फिल्म इनकलाब में भी खूब पसंद किया और यहाँ भी दोनों की जोड़ी पर्दे पर खूब जमी।
नक नक गो नक नक गो, रोको ना मुझे, टोको ना मुझे, देखो ना मुझे, छेड़ो ना मुझे।
इस फिल्म में anupamkher का लुक मशहूर निर्माता निर्देशक मनमोहन देसाई से बहुत मिलती जुलती थी। श्रीदेवी और amitabh bachchan पर फिल्माए गए गाने गोरी का साजन साजन की गोरी लोजी शुरू हो गई लव स्टोरी amitabh bachchan के लिए तो मोहम्मद अजीज ने गाया था, लेकिन यहाँ फीमेल वॉइस या महिला स्वर उस वक्त की मशहूर गायिकाओं लता मंगेशकर, आशा भोसले या अनुराधा पौडवाल की वजह एस जानकी का है। एस जानकी को हिंदी सिनेमा में मशहूर संगीतकार बप्पी लहिड़ी लेकर आए। बप्पी दा ने एस जानकी की गायकी एक तमिल फिल्म में सुनी थी, जहां उन्होंने एक हिंदी गाना गाया। सबसे पहले एस जानकी को बप्पी दा ने अनिल कपूर के फिल्म साहब में मौका दिया, जिसमें एस जानकी बप्पी दा के साथ यार बिना चैन कहाँ रे एक डुएट गाना गाया। इसी गाने को सुनकर लक्ष्मीकांत प्यारेलाल जी ने एस जानकी को फिल्म आखिरी रास्ता में गाने का मौका दिया। एस जानकी ने गोरी का साजन साजन की गोरी में तो कमाल का गाना गाया ही, उनको सबसे ज़्यादा शोहरत जिस गाने के लिए इस फिल्म में मिली वो फिल्माया गया था जया प्रदा पर। अपने बेटे को नहाती दुलारती तेल मालिश करती जया प्रदा पर यह गाना बिल्कुल फिट बैठा। गाने का बोल था, तूने मेरा दूध पिया,
तू बिल्कुल मेरे जैसा है।
और ये उस साल के सबसे हिट गानों में भी शामिल रहा। आनंद बख्शी ने गाना लिखा भी बहुत ममता के भावों से। फिल्म आखिरी रास्ता के डायलॉग मशहूर लेखक डॉक्टर राही मासूम रजा ने लिखे हैं, लेकिन इनके डायलॉग्स को लेकर amitabh bachchan और इसके निर्देशक के भाग्यराज के बीच शुरू से लेकर आखिर तक कुछ ना कुछ खटपट चलती ही रही। लोग कहते हैं इसकी एक बड़ी वजह उन्हीं दिनों amitabh bachchan का राजनीति में काफ़ी व्यस्त हो जाना रहा। इलाहाबाद से दिल्ली, दिल्ली से मुंबई, मुंबई से ऊटी और चेन्नई आना जाना उन्हें तनाव दे रहा था और इस तनाव की झलक फिल्म आखिरी रास्ता की शूटिंग पर कभी ना कभी दिख ही जाती थी। लोग ये भी कहते हैं कि किसी न किसी तरह से amitabh bachchan फिल्म के सेट पर भाग्यराज को छेड़ देते थे और भाग्यराज अपसेट हो जाते थे। फिल्म के क्लाइमैक्स सीन में जहां दोनों बाप बेटे एक दूसरे के सामने होते हैं, उसे फिल्माने को लेकर भी भाग्यराज और amitabh bachchan आपस में भिड़ गए। सीन के डायलॉग्स को लेकर मामला इतना बिगड़ा कि वहां मौजूद लोगों को कुछ देर के लिए लोकेशन से जाने के लिए कह दिया गया, ताकि निर्देशक और हीरो आपस में जिरह करके किसी नतीजे पर पहुंच सके। लेकिन भाग्यराज सिनेमा के पुराने खिलाड़ी थे, उन्होंने अपना पासा फेंका जिसमें अमिताभ फंस गए। उन्होंने कहा कि फ़िलहाल टाइम नहीं ख़राब करते हैं, एक बार शूटिंग वैसे कर लेते हैं जैसे कि आप चाहते हैं और एक बार शूटिंग वैसे कर लेते हैं जैसा कि मेरा राय है, बाद में फैसला कर लेंगे कि फिल्म में सीन कौन सा रखना है। तब तक अमिताभ का गुस्सा भी शांत हो चुका था और वो समझ भी गए थे कि शिप का कैप्टन असल में कौन है। उन्होंने फिर वैसा ही किया जैसा भाग्यराज साहब चाहते थे। भाग्यराज साउथ के इज्जतदार निर्देशक और अभिनेता रहे हैं। इस सीन को फिल्माने के बाद उनका मन हिंदी फिल्मों से इतना खट्टा हुआ कि उन्होंने तमाम ऑफर आने के बावजूद बरसों तक कोई हिंदी फिल्म निर्देशित नहीं किए। बाद में श्रीदेवी के कहने पर करीब 10 साल बाद उन्होंने अनिल कपूर की फिल्म मिस्टर बेचारा निर्देशित की, जो उनकी अपनी ही तमिल फिल्म वितिले विषपांगा पर बनी थी।